हलो फ्रेंड्स आइम प्रीती शुकला वेलकम टू पहलवान गुरुदीन गुरुफ आप कॉलेज की यूटूब चैनल पे यदि मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज लाइक कीजिए, सेर कीजिए और सस्क्राइब कीजिए तो आज हम लोग स्टेडी करने वाले हैं ऑक्टिर रूल, जिसे ही कि हम लोग अस्टक नियम भी बोलते हैं, आज हम इसी निकालना भी समझेंगे, इसकी डेफिनिशन को भी समझेंगे तो सबसे पहले हम इसकी डेफिनिशन को समझते हैं कि आउक्टिर रूल का मतलब क्या होता है, तो आउक्टिर यानि ऐसा ऐलिमेंट जो की एट इलेक्टोन को कम्प्लीट करता है, अपनी आउटर सेल को कम्प्लीट करता है, जिस तरह से क्या होता है कि कोई भी ब्यक्ति होत सबहुतके वो अपनी इस्थायत यह इस्थायत को सविल्टी को प्राप्ट करने की कोसिस करता है उसी तरह क्या होता है कि आवर साड़ि में भी इस Tribe क्या जाता है कि कोई घ्रेत लिक थो यह फिर एलीचес यह जो कहलाता है जब इसरी मैं जय सपरैंबी यह आप लोगों के लिए बताए हैं जो डी ब्लॉक के कुछ अलिमेंट यहां दिये गए हैं पूरे ही दिये गए हैं अलिमेंट कुछ नीचे की जो दिये गए हैं वो यहां मैंने राइट नहीं किये हैं तो जो डी ब्लॉक के अलिमेंट यहां दिये गए हैं इनमें अधिक तक अक्ट और वाई नंबर यहने समझाया है तो इनकी बात मैं अभी करती हूं जैसे कि कुछ चीजें और मैं आप लोगों को बताना चाहती हूं कि देखे ओक्टरूल तब ही कंप्लेट होता है जैसे कोई भी एलॉक्टॉन हुआ उसके जो आउटर सेल होती है उसको पूरा करने भी किसी से एक्सेप्ट करेगा या फिर उसे साजह करेगा इस तरह से वह किसी ना किसी तरह वह अपना आउटर सेल जो है उसको कंप्लीट करने की कोसिस करेगा क्योंकि तब ही वह स्ट्रेविल होगा तो हर एलिमेंट अपना अपनी स्ट्रेविल्टी को बनाने के लिए एट ल देखिए इस तरह यहां S होता है, यहां जो D आ जाता है, यहां यह P रहता है, और इस तरह यहां F लोक रहता है, यहां F लोक रहता है, तो देखिए यहां S होता है, यहां D, यहां P और यहां F होता है, यहां देखिए जब P यहां element होता है यहां 18 ग्रूप होता है और 18 ग्रूप में जिन्हें हम अक्रिय गैसे कहते हैं या अक्रिय गैसे या सून ग्रूप भी बुला जाता है तो यहां जो helium, neon, organ इस तरह की क्रेप्टों, xenon, redon इस तरह की जो element है जिन्हें 0-group element भी बोलते हैं या फिर 18 ग्रूप भी बोलते हैं अक्रिय गैसे भी बोलते हैं तो यहां जितने भी element है जीरो ग्रूप के उनका इस्तायत complete होता है यानि वो stable होते हैं क्यूंकि उनका जो outer cell locked on होते हैं वो complete होते हैं दीखिए जैसे मैं एक example आप लोगों को देना चाहती हूं कोई भी अक्रिय गैस या 18 ग्रूप का कोई भी element ले लेते हैं ठीके चलिए neon ले लेते हैं इसका atomic number होता है 10 atomic number 10 होता है यदि हम इसका locked on configuration निकालते हैं locked on configuration निकालेंगे तो 1s square 2s square 2p6 देखिए यहां कितना हो गया 224 and 6 complete हो गया 10 अब देखिए यहां जो पी है पी में कितने locked on होते हैं 6 locked on होते हैं तो यह complete हो गया इसमें ना ही locked on लेनी की जरूरत है ना ही locked on देने की जरूरत है तो इसमें complete है तो इसी तरह 18 locked on जितने भी हैं हां 18 गुरूप में जितने element है वो complete cell है उनकी तो वो after rule को follow करते हैं already क्योंकि उनमें 18 लॉक्टन है उनमें stability भी है तो जो 18 गुरूप है वो complete है इसी तरह हमें यदि इसमें कम होता तो हमें इसको complete करने के लिए लॉक्टन या तो देना पड़ता है या लेना पड़ता है तो इस तरह से हम इसे complete करने के लिए कुछ ना कुछ तरीका करते हैं इसमें ठीक है तो इसी तरह डी ब्लॉक के कुछ element दिये गए हैं लेकिन जरूरी नहीं कि हर element का जो outer cell है वो complete हो तो outer cell complete करने के लिए हमें औक्तर रूल को निकालना पड़ता है देखना पड़ता है कि कि इसमें क्या है यह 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 फॉलू कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है यदि उसमें outer cell ले लॉक्टान complete होंगे तो वो औक्तर रूल को follow करेगा तो अब हम next चलते हैं जैसे डी ब्लॉक में यह element दिये हैं यह मैंने इसलिए लिखा है क्योंकि यहां जैसे यहां था वन और टू यह वाले थे यहां एस ब्लॉक के थे यहां से 3 से लेकर 12 तक यहां आपका डी व्लॉक के element है अब यहां देखिए कि इसकेंडियम है इसकेंडियम के outer cell इलॉक्टान कितने होते हैं तो इसकेंडियम में कितना इसकेंडियम का होता है 21 ठीक है 21 होता है यदि हम इसके outer cell को देखें आउटर इसके लिए तो लास्ट का जो रहेगा आउटर सेल की बात कर रही हूं तो 3D बन और यहां 4S स्कुराइल ठीक है अब देखें तो हम इसमें डी में कितने हैं वन लॉक्टान है और एसमें क्या है टू तो टोटल कितने होगा टू वन फ्री मुद्ही यह यादि हम इस सीरीज को लर्न कर लेते हैं तो run कर जाएगा इसका हमें जान्धाइकus कि लॉप जाएं देखिए इसी तरह टाइटेनियम की बात करें यदि तो इसका आउटर सेल लॉक्टों 3D 2 और ये तो कितना हो गया यहां 4 और यहां क्या दिया है 4 इस तरह से हम इसको कम्प्लीट कर सकते हैं और यदि अब हमें निकालें तो इसको आउटर सेल हमें इसमें जरूरी होता है कि एक लॉक्टॉन हमें ले ले लेते हैं यह दिखी इस सीरीज को भी हमें लेंकारें भी होगा के रो हमें iç c ही रहना चाहिए इसके नीशे वालों का भी उतना ही होगा। Such है उट काति निकाल ले DU I7 Lori L यदि उसका निकालost न्युआ लेंगे फिरूटर सेल इस और कल सकते हैं अब इसका देखकनेसी प्राइनान मेरा券 20 किल धान के नामें कितने हैं सबसे पहले हमें यहां दिया है कितना है अब हम इसका यदि हम निकालते हैं यह मैंने इसलिए लिखा है क्योंकि इसका और्गन का कम्प्लीट है 18 इसलिए यहां यदि हम यह लग देते हैं तो आंगे कहां में लॉक्टान कॉन्फिगेशन नहीं लगना पड़ता है ठीक है अब 3 3D क्यों धर्ड थर्ड और थर्ड सीरीज है और यहां डी हमारा डी ब्लॉक में हैं तो अब इस पर कितने हैं 6 और 2S स्कॉर अब देखिए 6 2 कितना हो गया 8 यहां कितना दिया हुआ है 8 दिया हुआ है ओके अब हम इसका निकालते हैं अब हमें आयलन का पता चल गया है कितना है 8 तो हम इसके नीचे लिखते हैं 8 plus कोवाल्ट में यहां 2 होता है into 4 करेंगे अब देखिए यहां लास्ट में क्या है माइनस 2 दिया है तो माइनस दिया है यानि कि जब माइनस दिया हो तो हम यहां क्या करते हैं 2 इसमें plus कर लेते हैं ठीक है प्लस कर लेते हैं, अब देखिए इसका, क्या यह यह ओक्टरूल को फॉलू करता है कि नहीं, देख लेते हैं, 8 का 8 लेख देंगे, यहां 4 टूजा, 8 प्लस 2, 8 8 16, 17 18, इसमें 18 लॉक्टरूल को फॉलू कर रहा है, जहां 18 लॉक्टरूल को फॉलू करेगा, तो यह समझ में आया है, इस तरह हम आगे भी, आगे भी और भी एक्जाम्पिल को हम इसी तरह सॉल्व करेंगे, और भी बहुत सारे एक्जाम्पिल, समझेंगे और जानेंगे कि किस तरह हम आक्टी रूल को फॉलो कर सकते हैं तो आगे और भी एक्जामपिल देंगे वो हम नेक्स्ट वीडियो में देंगे जब तक कि आप आपका हॉमबर्क यही रहेगा कि आप डी ब्लॉक के अलिमेंट को लर्न करें तब तक के लिए थेंक्यू